नमस्कार दोस्तों, आज हम बात करेंगे गैंग्स ऑफ वासेपुर पार्ट 1 के सिंगर Deepak Thakur के बारे में। दोस्तों, Deepak Thakur का जन्म 24 मार्च 1994 को आथर विलेज, बक्सर डिस्ट्रिक्ट, बिहार में हुआ था। दोस्तों, Deepak Thakur ने शुरुआती पढ़ाई Pristine Children's High School Muzaffarpur Bihar से की और आगे की पढ़ाई उन्होंने Lalit Narayan Mishra College of Business Management Muzaffarpur से की। उनके पिता का नाम पंकज ठाकुर है, जो कि एक किसान है, और उनकी माँ एक हाउसवाइफ है। उनकी बहनों का नाम ज्योति ठाकुर और दीपिका ठाकुर है। दीपक का एक छोटा भाई भी है जिसका नाम साकेत ठाकुर है। दोस्तों, दीपक एक किसान परिवार से संबंध रखते हैं और उन्हें बचपन से ही संगीत में नाम कमाने का जुनून था। गाने के प्रति दीपक के जुनून को देखते हुए उनका परिवार आथर गांव से मुजफ्फरपुर में चला आया, जहां दीपक ने बहुत ही कम उम्र में गायन सीखना शुरू कर दिया। वे शादियों में बिन बुलाए सिर्फ गाना गाने पहुंच जाया करते थे। अगर किसी जागरण में दीपक को गाने का मौका मिल जाए तो यह उनके लिए जैकपॉट के समान होता था। दीपक का मानना था कि ऐसे इवेंट्स में कई नामी संगीतकार आते हैं, उन्हें बस उस मौके का इंतज़ार था जब कोई उन्हें नोटिस करे और फिल्मों में उन्हें एक मौका दे दे। और दोस्तों, कुछ ऐसा ही हुआ वर्ष 2012 में, जब गैंग्स ऑफ वासेपुर की म्यूज़िक डायरेक्टर स्नेहा खानवलकर ने दीपक को एक फंक्शन में हारमोनियम पर गाते हुए सुना था। उन्हें दीपक की आवाज़ और लिरिक्स इतने पसंद आए कि उन्होंने दीपक को हमनी के छोड़ी के गीत गाने का ऑफर दे दिया। और उसी वर्ष गैंग्स ऑफ वासेपुर पार्ट 2 में उन्होंने मूरा मॉर्निंग गीत गाया, जो काफ़ी हिट रहा। वर्ष 2018 में उन्होंने मुक्काबाज फिल्म का गीत अधूरा मैं गाया था। दोस्तों, अब वह अनुराग कश्यप के लिए संगीत लिखते हैं। दोस्तों, क्या आपको पता है कि वह YouTube पर Deepak Thakur नाम से एक चैनल चलाते हैं, जिसमें वह अपने द्वारा गाए गए हिंदी, पंजाबी और भोजपुरी गीतों की वीडियो अपलोड करते हैं। उन्हें कुत्तों के साथ खेलना बहुत पसंद है। तो दोस्तों, अगर आपको ये वीडियो पसंद आया है तो please like, share and subscribe करना ना भूलिए। तो दोस्तों, आज के लिए इतना ही। हमारे अगले वीडियो में आपसे फिर मुलाकात होगी। नमस्कार।